तो हेलो एवरीवन, मेरा नाम है शुभम चौहान और आप सभी का स्वागत करता हूँ cbc commerce classes में। तो चलो शुरू करते हैं चैप्टर नंबर टू के सॉल्यूशंस को यहाँ पर, और हम शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। लिखा हुआ है which of the following statement is true with reference to principle of management. Principle of management से संबंधित कौन सा स्टेटमेंट सही है? Principles of management have evolved, principles of management evolve हो चुके हैं, मतलब फाइंड किए जा चुके हैं। Principles of management are yet to be evolved, अभी ये फाइंड नहीं किए गए हैं, अभी बहुत सारे प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट को खोजना बाकी है। या principles of management are in the continuous process of evolution, या प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट जो हैं, ठीक है, वो कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस ऑफ इवोल्यूशन मतलब लगातार फाइंड किए जा रहे हैं। तो डियर अगर बताया जाए तो प्रिंसिपल्स जो हैं वो लगातार फाइंड किए जा रहे हैं, बहुत सारे प्रिंसिपल्स हमें मिल चुके हैं, जैसे हम हेनरी फ्योल के हैं, एफ डब्ल्यू टेलर के, ऐसे बहुत सारे और भी लोग हैं जो प्रिंसिपल्स मैनेजमेंट के बहुत सारे सिद्धांत क्या कर रहे हैं, इवॉल्व कर रहे हैं, जिससे कि मैनेजमेंट की एफिशिएंसी को क्या किया जा सके, बढ़ाया जा सके। तो ये कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस ऑफ इवोल्यूशन में है। क्लियर है? अब बात करते हैं F W by profession F W Taylor was a, ठीक है, by profession F W Taylor क्या थे, ठीक है, तो इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो ये आ, एक अमेरिकन मैकेनिकल इंजीनियर थे, सिंपल सी अगर मैं बात करूं, ठीक है, तो एफ डब्ल्यू टेलर जो थे, अगर इनके बारे में बात की जाती है तो इनको क्या बताओगे आप, ये एक मैकेनिकल इंजीनियर थे। उसके बाद नेक्स्ट आता है the principles of pure science is considered to be. Pure science के जो प्रिंसिपल्स होते हैं वो नेचर में कैसे होते हैं, फ्लेक्सिबल होते हैं, रिजिड होते हैं, क्रिएटिव होते हैं, नन ऑफ द अबव। भाई प्योर साइंस के जो प्रिंसिपल्स होते हैं ना, प्योर साइंस के प्रिंसिपल्स, ठीक है, स्टैटिक मैनर में यूज किए जाते हैं, ये बिल्कुल भी चेंज नहीं होते, तो इसलिए तो बी इज द करेक्ट है, तो B is the correct answer. Rule of thumb refers to, rule of thumb का मतलब आप क्या समझते हो? रूल ऑफ थंब का मतलब होता है कोई भी काम, ठीक है, जो आप क्या कर रहे हो, कोई भी काम जो आप पर्सनल जजमेंट से कर रहे हो या ही कर रहे हो या कर रहे हो, या तो आप अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के आधार पे कोई डिसीजन आगे ले लेते हो, ठीक है, बिना सोचे समझे कि हाँ ऐसे हुआ था और आगे भी ऐसे ही होगा, ठीक है, तो बिना सोचे समझे आप ऐसा डिसीजन ले रहे हो, personal judgement rule of thumb है। अगर रूल ऑफ थंब है, अगर आप हिट एंड ट्रायल अप्रोच अपना रहे हो, हिट एंड ट्रायल अप्रोच का मतलब होता है कि ठीक है चलो इसको अप्लाई करके देखते हैं, सक्सेस होगा तो ठीक है, नहीं तो कोई बात देखा जाएगा जो देखा जाएगा जो होगा, ये वाली जो बात होती है, भावना होती है ये। तो यहाँ पे देखो use of personal judgement in handling management issue, मतलब भाई पर्सनल जजमेंट जो यूज किया जाता है भाई ये भी सही चीज है, और adopting a hit and trial approach, hit and trial approach adopt करना, तो ये दोनों ही क्या है, रूल ऑफ थंब के, मतलब कि दोनों ही रूल ऑफ थंब है, तो बोथ ऑफ द अबव सी दोनों ही जो है वो रूल ऑफ थंब कहलाते हैं, ठीक है।
According to this principle of scientific management, question number 5 देखते हैं। According to this principle of scientific management, the employees should be rewarded for their suggestions which results in substantial reduction in their cost. देखो, साइंटिफिक मैनेजमेंट के इस प्रिंसिपल के द्वारा एम्प्लॉयज को उनके उन सजेशंस के लिए इनाम दिया जाना चाहिए जिन सजेशंस की वजह से लगातार लागत में क्या आ रही है, कमी आ रही है। तो अगर बात की जाए तो बिल्कुल उनको दिया जाना चाहिए। आ, कौन सा प्रिंसिपल ऐसा है भाई? देखो तो यहाँ पे सजेशंस की अगर बात की जाती है तो एम्प्लॉयज का सजेशंस हम क्या करते हैं, लेते हैं, क्योंकि हम कोऑपरेट करके काम करते हैं, ठीक है, इंडिविजुअलिज्म नहीं किया जाता है। तो कोऑपरेशन में काम किया जाना चाहिए। कोऑपरेशन में काम करने के लिए एम्प्लॉयज को उनके बेटर सजेशंस के लिए क्या किया जाना चाहिए, रिवॉर्ड दिया जाना चाहिए, जिससे कि उन वो और ज़्यादा इनिशिएट करें और ज़्यादा क्या करें, पार्टिसिपेट करें और अच्छे से काम करें, जिससे कि वो क्या रहे, मोटिवेटेड रहें। तो cooperation not individualism is the correct answer. Question number 6 के बारे में बात करते हैं, ठीक है। यहाँ पर the considering the fact that it is difficult to find one single person with all the needed qualities, इस uh, सच्चाई को मानते हुए कि एक पर्सन में सभी क्वालिटीज नहीं मिल सकती हैं, Taylor suggested appointment of a specialist through this technique of scientific management. तो इस टेक्निक के थ्रू टेलर ने कहा है कि हर एक काम के लिए एक क्या करना चाहिए, एक स्पेशलिस्ट पर्सन को क्या करना चाहिए, अपॉइंट करना चाहिए। तो भाई टेलर ने बिल्कुल कहा है कि भाई ए, हर एक काम को क्या किया जाना चाहिए, हर एक काम को अलग अलग पर्सन, हर एक काम को करने के लिए एक पर्सन के अंदर ही सभी क्वालिटीज नहीं होती है, उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट क्वालिटीज के डिफरेंट पर्सन को अपॉइंट कर सकते हैं। इससे काम क्या हो जाएगा, काम का बर्डन कम हो जाएगा और काम शेयर हो जाएगा। तो इसे कहा जाता है फंक्शनल फॉरमैनशिप, ठीक है, फंक्शनल फॉरमैनशिप। उसके बाद सेवन नंबर है the concept of work study. Work study technique किनको इंक्लूड करता है? तो वर्क स्टडी टेक्निक जो होता है, टाइम स्टडी, ठीक है, plus motion study plus fatigue study, मतलब ये जो तीनों है, टाइम स्टडी भी है, मोशन स्टडी भी है और क्या फैटिग्यू स्टडी भी है, कोई इशू यहाँ पर? तो इन तीनों ही चीजों को क्या करता है वो, ऑल ऑफ द ये सभी स्टडीज को क्या करता है, इंक्लूड करता है। क्लियर है? नेक्स्ट आता है आपके पास 8 number question, which principle of general management advocates that, मतलब कि जनरल मैनेजमेंट का कौन सा प्रिंसिपल्स बताता है कि employees turnover should be minimised to maintain organisational efficiency, मतलब कि एम्प्लॉइज के टर्नओवर को, employees turnover should be minimised, employees को टर्नओवर को क्या करना चाहिए, मिनिमाइज किया जाना चाहिए, जिससे कि ऑर्गेनाइजेशन की एफिशिएंसी हम क्या कर सके, अचीव कर सके। तो एम्प्लॉइज के टर्नओवर को मिनिमाइज करने के लिए एम्प्लॉइज को हमें क्या करना पड़ेगा, कंटिन्यूअसली ऑर्गेनाइजेशन के अंदर स्टेबल रखना पड़ेगा, उन्हें हमें छोटी-छोटी बातों पे फायर नहीं करना पड़ेगा, जिससे कि हम उनको रिक्रूट बार-बार ना करें। तो स्टेबिलिटी ऑफ पर्सनल, नेक्स्ट क्वेश्चन है the application of this principle of management leads to higher production and better work. ठीक है, ये प्रिंसिपल जो है वो मैनेजमेंट को मतलब हायर प्रोडक्शन और बेटर वर्क, ठीक है, for the same effort, same effort में हायर प्रोडक्शन आप दे सकते हो और काम के अंदर बेटर वर्क क्या कर सकते हो, परफॉर्म कर सकते हो। तो बताओ जनरल मैनेजमेंट का कौन सा, मतलब कि ये कौन सा प्रिंसिपल है। तो अगर हम बात करेंगे जनरल मैनेजमेंट के इस प्रिंसिपल के बारे में जहां पे आप सेम एफर्ट के लिए बेटर वर्क करोगे, हायर प्रोडक्शन करोगे, तो वो है डिवीजन ऑफ वर्क। क्योंकि डिवीजन ऑफ वर्क के अंदर क्या करते हैं हम, टास्क को स्मॉलर पार्ट्स में डिवाइड करते हैं और हर एक स्मॉलर पार्ट्स को क्या करते हैं हम स्पेशलिस्ट को सौंप देते हैं और स्पेशलिस्ट जब उस स्मॉलर पार्ट्स को या जॉब को क्या करता है कंटिन्यूसली परफॉर्म करता है, तो उसमें क्या हो जाता है, स्पेशलाइज्ड हो जाता है। तो स्पेशलाइज होने के बाद वो अच्छा काम भी करता है और ज़्यादा प्रोडक्शन भी करता है। तो सेम एफर्ट में हमें क्या मिलता है, ज़्यादा फायदा मिलता है। लास्ट क्वेश्चन है आपके पास, question number 10, through this principle of management Henri Fayol guides the managers to exhibit exemplary behavior and advises that they should not fall into temptation of misusing their powers for personal benefit at the cost of general, at the cost of general interest of the organization. मतलब कि वो कहते हैं, इस प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग, अ, कहते हैं, हेनरी फेयोल कहते हैं कि भाई, अ, एम्प्लॉयज को अपने पावर्स का मिसयूज नहीं करना चाहिए, ठीक है, कि अपने, उम, पावर्स का पर्सनल बेनिफिट के लिए, अ, गलत इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, उसे हमेशा कंपनी के जनरल इंटरेस्ट में काम करना चाहिए, ऑर्गेनाइजेशनल इंटरेस्ट में काम करना चाहिए। तो अगर ये चीज़ है तो ये है dear subordination of individual interest to general interest, मतलब कि इंडिविजुअल इंटरेस्ट का सबऑर्डिनेशन जनरल इंटरेस्ट की ओर होना चाहिए। आप इंडिविजुअल इंटरेस्ट को क्या कर सकते हो, सैक्रिफाइस करते हो जनरल इंटरेस्ट को क्या करने के लिए, अचीव करने के लिए, and it is the correct answer. तो यहाँ पे आपके चैप्टर नंबर 2 के जो एमसीक्यूज हैं, ठीक है, ये हमने क्या कर लिए हैं, पूरे सॉल्व कर लिए हैं। आई होप आप लोगों ने वीडियो एंजॉय की होगी, और अगर किसी क्वेश्चन में आपको प्रॉब्लम आ रही है, समस्या आ रही है, तो आप क्या कर सकते हो, हमें व्हाट्सएप कर सकते हो, double seven zero three nine three five five seven three, ये मेरा पर्सनल नंबर है। आप अपना नाम लिख करके और स्लैश यूट्यूब लिख करके आप हमें क्या कर सकते हो, व्हाट्सएप करके अपने क्वेश्चंस और डाउट्स पूछ सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो और सब्सक्राइब कर दो, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करो, सपोर्ट दिखाओ। Thank you so much.